नमस्कार दोस्तों मैं सुप्रिया मुझा स्वागत करती हूं आपका decode exam के daily current affair की class में दोस्तों आज हम अपनी current affair की class में discuss करेंगे 7 और 8 माँ से related current affair को तो दोस्तों आज की class में हम 2 दिनों के current affair को discuss करेंगे जैसा कि कल संडे था और मैं उमीद कर दी हूँ कि कल संडे को आप लोगों अच्छे से अपने सारे जो है subject को जो आपके syllabus के recording है आप लोगों ने इसको अच्छे से revision किया होगा इससे आपको चैनल से related हर क्लास के वीडियो का proper notification मिलेगा और आपकी कोई भी ग्लास दिसने होगी दोस्तों start करते है अपनी ग्लास और आज की ग्लास में सबसे पहला प्रश्न है कि बंगाल की खाड़ी में उठने वाले चक्रवाती तुफान साइक्लोन मोचा को किस देश के द्वारा नाम दिया गया है तो देखे अभी आहाली में बंगाल की खाड़ी में चक्रवात उठा है और यह साल का पहला चक्रवात है जिसका नाम है साइक्लोन मोचा और इसको किस देश के दोरा इसका नाम दिया गया है दोस्तों, आपके सामने हैं, जिसे आंसर आ रहा है, वो comment box में आंसर करें तो दोस्तों इसका जो correct answer है वो है A, ठीक है, यानि कि यमन के दोरा जो है, इसका नाम दिया गया है, cyclone mocha को तो अभी हाली में देखा जाए, बंगाल की खाड़ी में ये चक्रवाती तुफान उठा है, ठीक है, cyclone mocha और ध्यान रेखेगा, ये इस वर्स का, यानि कि 2023 का, जो है ये पहला cyclone होगा, जिसका नाम है mocha और ध्यान रेखेगा, ये जो लाल सागर की टेट पर ये इस्थित है, यमन्ज ठीक है, और यमन का ही एक शहर है, जिसका नाम है mocha कहीं के पिसको मुखा भी कहा जाता, और इसी के आधार पे mocha के ही नाम पर यमन ने इस चक्रवात का नाम मोचा दिया है, ठीक है, इस चक्रवात का जो नाम करड़ किया गया है, दोस्तों, जैसा कि ये है आपका बिश्व मौसम विका, जो है विज्ञान संगठन, उसने इक आदेश जारी जो है वो देते हैं, तो इस आदेश में देखे क्या कहा गया था, कि प्रतिक चक्रवात का नाम ऐसे उधारों के भ्रहम से बचने के लिए रखा जाना चाहिए, जहां एक अस्थान पर कई प्रडालिया जो है, वो संचालित होती है, तो जहां एक अस्थान पर कई साली इन चक्रवातों की जो भी हल फिल हल में चर्चा में थे और जिनका नाम करड़ किसी आने देश के द्वारा किया गया, पूछा भी जाता है, इससे डारेक्ट प्रशन है, तो सबसे पहली बात करते हैं दोस्तों, चक्रवात फ्रेडी जो है था, यह अस्ट्रेलिया टट पे चक्रवात मंदस देखिया था, बंगाल की खाडी में आथा, इसका नाम करड़ संयुक अरब अमीरात के द्वारा किया गया था, वहीं चक्रवात सीतरंग आया था दोस्तों, भांगलादेश को प्रहवित किया था, इसका नाम करड़ जो किया गया था, यह किया गया था, थ सामने जो है map खुला हुआ है और आपको यहां पे दिखाई दे रहोगा यमन कंट्री ठीक है दोस्तो यह देखे हैं यहां पे यमन देखने को मिल रहा है ठीक है यमन जिसकी सीमा देखे कुछ देशों से लग रही है उसाथ यसकी समुंदरिक सीमा है यहां पर आपको दिखाई देगा दोस्तों ठीक है यमन जिसकी सीमा देखे जो देशों के साथ लग रही है वह ध्यान रखेगा सौधी अरब से लग र देखने को मिल सकता है यह जो रहे जिसका नाम है Gulf of Edan और Gulf of Eden और Red Sea को जोड़ने वाला माइक इसका नाम दोस्तो क्या है किसी नाम पर इसका नाम रखा गया तो का कि यमन की Isos भारती होने पारटियों को सूरक्षित तरीके से बाहर में निकालने के लिए भारत सरकार ने operation चलाया था दोस्तों जिसका नाम है operation राहत ठीक है operation राहत चलाय गया था यमन में 2015 में आपको जो comment box से बताइए कि जब रूस और इरान जो है यूक्रेन का जब युद्ध चल रहा था ठीक है रश्या के युद्ध के दोरान कौन सा operation भारा सरकार के दोरा चलाय गया ठीक है तुर्की और जब सीरिया में दोस्तों ठीक है यहां पर ध्यान रखेगा सीरिया में जब भुकाम पाया तो उस दोरान कौन सा operation भारा सरकार के दोरा चलाय गया और अभी ध्यान रखेगा अभी हाली में जो सुडान में हुआ है वहां पे जो है फसे भार्दियों को निकालने के लिए भारत सरकार के द्वारा कौन सा उप्रेशन चलाएगा आप मुझे कमेंड बॉक्स में बताएगे चले अगला प्रश्टा है हमारा की केंद्री मंत्री नित्यानंद रायने के दावकी भूमी बंदरगाः का उध्गाटन केया है तो दावपी भूमी बंदरगाः का उध्गाटन किया गया है ऑप्श्न साभ देख रहेए हैं या इन या उत्तर पुर्षर्य राज्य के बीच में इस्थित हैं तिक है और इन दोनों देश है न कि भारत और बांगला बांगलादेश के बीच में व्यापार और वाडिची को बढ़ावा देने के लिए ठीक है जो मेघाले के पस्चमी हीलते के तीन हील्स है ना गारोखासी जैनतिया ठीक है गारोखासी जैनतिया तो जो पस्चमी जैनतिया हील से वहीं पे जो है दाविकी भूमी बंदरगा का किया गया ठीक है बिसिकली इस बंदरगाह का जो घाटन किया किया है वो भारत और बांगलादेश के बीश व्यापार वाडिज्य को बढ़ावा देने के लिए किया गया है इस बंदरगाह के अगर हम स्थिति देखे तो जो वाई जो कि पस्चमी जयंतिया हील्स का ये जिला म किलोमेटर और जो मेग्हाले की राजवानी सिलांग से लगबक 84 किलोमेटर ये दूर है ये इसकी लोकेशन से помlive और इसस्थिति इस बंदरगाह को बनाए जाने का जो देश था जैसा homme बोट अन वहन केंद्र है उनके बढ़ावा देना उनके बीच में काम करना और सीमा पार देखा ज़र माल लोगों और वाहनों की आवाजाही को आसान बनाने के लिए ठीक है इस उद्देश्य से लेकर कि इस बंदरगा का निर्मार किया गया दोस्तों बात करें में घाले की तो में घाल बाते हैं की एक ही राज सीमा लंक्ति हैं अंतर रास्ट्री सीमा यह देखा जाइंक पूरी तरीके से तीन ओर से देखा जाई तो दोस्तों यह असंसे गिरा हुआ है और इसकी एक से उद्द्द्द हैं और यहां सlles ने के जयर्टे हैं के जो आप्रल 1970 स्थिते हैं और लोक सभा में इसकी दो सीटे हैं विधान बंडल में इसका एक सद्नी है यानि कि मातर विधान सभा है और विधान सभा में इसकी 30 सीटे हैं यहां पे कुछ अन्य भी बात करें जैसे कि यहां पे कौन-कौन से वनजी अभ्यारण है दोस्तों तो यहां पे देखें वनजी अभ्यारण एक आपका है नोंगी खीलिम वनजी अभ्यारण दूसरी बात करें नरपू वनजी अभ्यारण नोकरिक रास्टी उद्यान ठीके ब तो झोरा वांगला जो है महस्तो मनाए गया तो मांगला महस्तो को भी मेग्वाल्या में आयुजित को आ जाता है does ithang और आते दोस्तों अगले प्रष्ण पे कि हाल ही में कब अंतरास्टिय तेण द्यू अगयbab editor मनाएगया तो यह मना गया एक संस्था एक Trust है जिसका नाम है Cape Tendua Trust और इससे जो है सक्रिय शिकारी संरचछड कारी समुहों ने ठीक है Tendua को वैश्वी कस्तर पर बढ़ावा देने के लिए एक नया Portal लाँच किया है तो Tendua को वैश्वी कस्तर पर बढ़ावा देने के लिए कि इसके दोरा एक Portal लाँच किया गया तो Cape Tendua Trust के दोरा किया गया दोस्तों बात करें Tendua का तो इसका जो विग्यानिक नाम है वो पैंथारा पड़ीज जो है वो इसका विग्यानिक नाम है और यहाँ पे जो हमारी Ministry है Ministry of Environment, Forest and Climate Change of India इसने देखें एक रिपोर्ट जाडि क्या था और इस रिपोर्ट में बताए गया था कि भारत ते इनदावी के शिति क्या है तो इस एक रिपोर्ट आई थी भारत में –rir चा हाल पर जानों है और बताएगा था 2004 के अनुमान में डेखा जा या अनुमान का अधार पर भारव में जो तेंदुए के आबादी है दोस्तों वो कितनी परसंट बढ़ी है तो 60% की बृद्धी हुई है ठीके 2014 के मुकाबले में जहां पर हम देखे 2014 में जो अलुमान लगाए गया था कि तेंदुए की आबादी लगबाग 18,000 है माफ करें का 8,000 है वहीं जो कि 60% के बृद्धी के साथ 2018 में ये 12,852 हो गई थी सरवादिक जो तेंद्ँए वाला राज्य है जहां पर तेंद्ए सबसे आधिक है वो देखे कहां पर दोस्तों, मध्यप्रदेश में 3421 है मुँआ दूसरे नमइर पर करनाटेक आता है तीसरे नमइर पर कौन सा राज्य हाता है मारास्टा आता है, ठीक है तो यह जो है 3-2 है हमें यहाँ पर देखने को मिलता है अगर हम बात करें 3-2 की जो है सुरक्षा की स्थिती में देखा जा तो IUCN की Reds List में इसको असुरक्षित या फिर लुप्त प्राइगोशित किया गया कोई Size की जो है लिस्ट में इसको परसिस्ट 1 में इसको जो है रखा गया है और वही 1-0 समर्च्छा अधीनियम 1972 को इसको अनुसूची एक में रखा गया है तो 1972 के अनुसूची में एक में रखने से ताथ पर है कि उसको बहुत ज़्यादा सुरक्षा दी जाती है आईए बात करते हैं कुछ अन्य दिवस की जो इस महीने चर्चा में थे जैसे कि दाई का अंतररास्थी दिवस दोस्तों मनाए गया ये पाँच मही को मनाए गया पाँच मही को बहुत सारे दीवस मनाए गया जैसे कि World Hand Hyzine Day मनाए गया पाँच मही को अफरिका बिस्व बिरासद दीवस मनाए गया पाँच मही को और वहीं बनाए गया बिस्व कार्टूनिस्ट दीवस ये भी पाँच मही को मनाए गया चार मही को देखे दो दिवस मनाए गया एक अंतररास्टी अगनी शवन दिवस मनाए गया और दूसरा मनाए गया कोईला खनिक दिवस मनाए गया तीन मही को ध्यान रखेगा विस्व प्रेस सुतंतरता दिवस मनाए गया और इसी दिन इंडेक्स जारी किया गया था विस्व प्रेस सुतंतरता सूच कांग ठीके जिसमें भारत की रंग क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में अंसर करिए कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रंग क्या है जो कि जारी की गए थे विश्व प्रे सुतंतरता दिवस के उसर पे तीन मही को क्या है और वही विश्व स्रम दिवस मनाए गया अंतर राश्व स्रम दिवस एक मही को मनाए गया तो यह देखे अभी तक के जितने भी जो दिवस थे, जो मई में भी चर्चा में थे, हमने यहाँ पर इसको रिविजन किया अगला प्रशन है दोस्तों की, National Manufacturing Invention Survey 2021-2022 द्वारा किस राज्य को सबसे नवीन राज्य का दर्जा दिया गया है तो National Manufacturing Invention Survey जारी किया गया है और यहाँ पे जो है, Invention की छेतर में सबसे जो है, सिर्ष राज्य मिला है, वह सिर्ष राज्य का जो दर्जा मिला है, उसको मिला है करनाटक को मिला है तो यहाँ पे देखें, दो संस्थाए हैं, एक तो भारत की विज्ञान और प्रद्योगी की विवाग, वहीं देखा जा दूसरी है, यूनिडो यानिकी, सैयुक्तरास्ट और द्योगी विकास संगठन इन दोनों ने मिल करके ठीक है, एक सर्वे जारी किया है, देखा जे क्या नाम उस सर्वे का एक अध्यान है, नेशनल मैनुफेक्टरिंग इनुविंशन सर्वे 2021, समरी फॉर पॉलिसी मेकर और इस सर्वे के अनुसार देखे, करनाटक में बात करें दोस्तों, तो करनाटक देखे 33.41 स्कोर के साथ जो है, इन्डियन मैनुफेक्टरिंग इनुविंशन इंडेक्स में, जो कि 2022 में सिर्श अस्थान पे रहा है, तो इन्डियन मैनुफेक्टरिंग इनुविंशन इंडेक्स जो जारी किया गया है सरवे 2021-22 इसमें देखा जा तो बिग्यान और प्रद्योगी की मंत्राले के जो DST हैं के सच्चिव हैं डॉक्र स्रीवरी चंदरशेकर उनके त्वारा ये सरवे जारी किया गया है और इस सरवे का बेसिकली उद्देश ही क्या था एक तरीके से मुल्यांकन करना था कि जो वी निर्माण की छेत में जो इन्वेंशन प्रदर्शन कर रहे हैं इसका मुल्यांकन किया गया था और इस मुल्यांकन में देखे करनाटर टॉप पे रहा है बात कर लेते दोस्तों इस संगठन की संयुक्तराश उद्योगिक संगठन यूनिडो की जिसका देखे यूनाटिड नेशन इंडूस्ट्रियल डव्लेंपेंट और और इसका जो मुख्याल है दोस्तों वियना ऐस् यूनिडो के वो है गर्ड मुलर जो है वो इस समय महानिदेशक है अगला प्रश्थे हैं है धरतिय नौचे कि किस प्रोजेक्ट के तह्त त्यार तीसरी जंगी जहाज इंफाल का पुरिचढ किया है तो यह तीसरी तो भार्टी नौसेना का ये प्रोजेक्ट है 15B और इसके तहर देखे एक विद्धुपोत को जो है बनाये गया है तयार किया गया है और ये जो युद्धुपोत है वो रडार से बचने में भी सक्षम है और ये तीसरी ध्यान रखेगा स्वदेशी विद्ध्वनसक है बात करें दोस्तों इसके विशिस्ताओं की ठीके सिद्धुपोत की इंफाल की तो ये देखें कई विशस्त तक्निकों और उच्छ स्वदेशी सामागरी से ये लेस है और इससे जो है नौसेना की इंधुपोत डिजाइन ब्यूरो के द्वारा क्या किया गया है इन हाउ किया गया है वो मजगाव डाक लिम्टेट की द्वारा किया गया है ठीके इंफाल देखें ये अब तक का सबसे बड़ा और सबसे एडवांस बिध्वन सक्क युद्धुपोत होने का ये अनूठा गौरो प्राप्त होगा इसे कि सबसे अभी तक का जितना भी युद्धु आवसेना में शामिल कर दिया जागा आए अनूठाल को किस प्रोजेक्ट के तदुस्तों प्रोजेक्ट के इंपॉद्ध्ट हापके लिए प्रोजेक्ट 15 B देखिए अभी एक और भी प्रोजेक्ट था जो कि चर्चा में गा प्रोजयक्ट 75 के तहर जिसमें से पाच जो है वह शामिल कर लीगी है छहटी एक बच्ची है तो देखे सबसे पहले जो थी जो सबमरीन थी ठीके प्रोजयक्ट 75 के तहर निर्मीर जो पहले सबमरीन थी वह आई-ए-न-स कलवरी थी जिसको December 2017 में हमारी भारतिय नौसीना में शामिल किया गया दूसरी INS खंडरी थी जिसको 2019 में सामिल किया गया वही तीसरी INS करणज है जिसको March 2021 में सामिल किया गया INS देलह है जिसको November 2021 में और पाछिवे देखे इनस व excavigator है जिसको December 2022 में और इस साल के अन्त यानी की 2023 के अन्त में आयनस वागीश्री जो है उसको सामिल किया जागा प्रोजेक्ट 75 तो यह दोनों ही प्रोजेक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है भारती नहों सही ना की प्रोजेक्ट 75 और प्रोजेक्ट 15B और ध्याम रखेगा यह सारे जो है यह जितने भी जो यह 6 पंडुब्यां है जो कि स्वदेशी रूप से निर्मित है इस्कॉर्पिन 3D के पंडुब्या है तो इस्कॉर्पिन डिजाइन ही है इनको जो है अच्छे से ध्याम में रखेगा अगरे प्रश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तो और यह मिशन है भादा सरकार का ठीके तो केंडर सरकार का मिशन है .. जिसका नाम है स्मार्ट सीटी मिशन स्मार्ट सिटी मिसन की सीमा वो किस वर्ष तक बढ़ा दी गई है केंद्र सरकार की दौरा options आप देख रहे हैं दोस्तों और इसका जो correct answer है वो है B ठीके तो यहां पे 2014 तक स्मार्ट सिटी मिसन की समय सीमा को बढ़ा दिया गया है केंद्री आवास और सहरी मामलो के मंत्रा ले ठीके और इनों गयाओने के इनके Zumarमार्ट सिटी मिसन है। तो केंद्री आवासं सहरी मामूलटी के मंतराले का है इस से देखा जाएएँ अब ये जो समय मिला है दोस्तों एक तरीके से पूरा एक साल का वक्त मिला है तो इससे क्या होगा जो सभी स्मार्ट सेय जो इस शहर है उनको अपनी परियोजनाओं को पूरा करने का वक्त मिल गया और इतना ही नहीं जो इस मिशन के दौरान जब से इसको लॉंच किया गया है तो इस दौरान जितनी भी सीख मिली है जो है स्मार्ट सिटी उसका क्या करें के डॉक्मेंट करने और उनको प्रसारीत करने के लिए उनके पास एक अधिक समय मिल गया है दौस्तों स्मार्ट सिटी की बात करें तो स्मार्ट सिटी मिशन को 2015 में शुरू किया गया था और इसमें जो है सौ जो स्मार्ट सिटी को चुना गया था वह जनवरी 2016 से लेकर के 2018 के बीच में एक प्रतिहसपर्दार किया गया था और इसी प्रतिहसपर्धि प्रक्रिया के मानते हम से 100 शहरों को चुना गया था जिनको आगे जाकर इनकी स्मार्ट सिटी बनावा था इन शहरों को देखा जाए, उनकी प्रस्तावित परियोजनाओं को पूरा करने के लिए, उनकी चैन की तारिक से 5 साल की समय सीमा दी गई थी, तो जिस से उनको चुना गया था, जिस समय, उसी समय से उनको 5 साल का समय दिया गया था, कि अपने आपको स्मार्ट सीटी में बदल लेकिन अभी भी देखा जाए, तो जैसा की, यह उमीद की जा ले थी, कि यह मिशन जो है, 2024 तक पूरा होगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका, क्योंकि बर्तमान की अगर हम इस सिटी देखे दोस्तों, यह 100 समार्ट सीटी को चुना गया था, उसमांतर 85 सहरे जिस तो अपने 75 परि रहा दिया जागा, तो एक साल का समय दे दिया गया, दोस्ता मंत्राले के दोरा, यानि कि यहां पर बात करते हैं, यह जो आवास और सहरी मामलों के मंत्राले, देखे यह और बी चर्चा में थे, यहां पर दोस्तों, थोस अफिस्ट, ठीक है, सॉलिज मेनेजमेंट, ठीक है यहां पर जो सॉलिड वेस्ट होते हैं, और प्रयूक तजल प्रबंधन होते हैं, उनमें तेजी लाने के लिए, जो आवास और सहरी मामलों के मंत्राले, इन्होंने इस साल दो माई को, जो राइस लिम्टेड है, उसके साथ क्या-क्या, एक समझ होते कि आपन पर हस्ताक्ष प्रयूशन आपके पीसेस वगरा में अकसर इस टाइप की कोशिन पूशे जाते हैं, यह काफ इंपॉर्डेंट कोशन है, तो ओडिय प्लस रैंकिंग में देखें किस जिले ने पहला स्थान हासिल के आप्शन साब देख रहे हैं दोस्तों, और इसका करेक्ट आंसर इस वा उउटने ओञूशन के साबहान में बात करें बात करें सुक्षतां एंढिवान में देखें का स्वाक्षता रखने के दिस्या में देष के प्रयास को महतपूड मिल के पत्थन सद्ध की कोशिएयस सौच मोक्त," Gentee Apra E unfoldeed जो है कच्रा प्रबंदन यहां पे ध्यान रिखेगा एक O.D.F है और यहां पे बात करें O.D.F प्लस का तो यहां पे ओफेंडिफेकेशन फ्री तो हुआ है वाइनाट लेकिन कुछ और भी वहां पे चीज है जैसे कि वहां पे बायो डिग्रीडेबल कच्रा प्रबंदन है दूसरा प्लास्टिक कच्रा प्रबंदन भी है गंदे जलका भी प्रबंदन है मली कच्रा प्रबंदन है तो हार एक तरह का अपने अस्तर पर जितने भी कच्रे हो सकते हैं उन सब का प्रबंदन जो है इस जिले में देखने को मिल बात करें तो यह कारिक्रम जैसा कि आपको पता है स्वक्ष भारत मिशन है उसी का यह हिस्ता है और स्वक्ष भारत इशन जो है मिसल सुरू किया गया था सरकार के दौरा 2 October 2014 को 2 October को गांधी जी का जैनती मिना जाते हैं गांधी जी जो है वो अपने देश को स्वक्ष देखना चाहते थे और उन्हीं के जन्देश के औसर पे गांधी जैनती के उपलक्ष में हम क्या है स्वक्ष भारत मिशन को सरकार की दोरा सुरू किया गया था ठीक है देश बर म तो वाइनाट को जो है त्री स्टार्स रेडी के तहट जो है ओडियफ प्लस रैंकिंग में पहला अस्थान हासिल हुआ है वाइनाट के बाद कौन-कौन से जीन है दोस्तों तो महरास्टा का एक है मंचेरी आल है और मद्य प्रदेश का देखे अनुपूर जिला जो है वो ओशदी प्रसासन ने दुनिया की पहली RSV वैक्सीन को स्विक्रिती दिया है तो दुनिया की पहली RSV वैक्सीन को स्विक्रिती दिया है दोस्तों अमेरिका की यानि की करेक्ट टांसर इस डी है ठीक है तो यह अमेरिका का खात्य और ओशदी प्रसासन है ठीक है तो यह अमे वाइरस जिसे हम RSV कहते हैं उसके खिलाफ GSK-RXC वैक्सीन की वैसको के लिए बनाएगी वैक्सीन को सुकृति दया है जो जो एडल्ट के लिए बनाएगी वैक्सीन उसको जो है यह सुकृति मिली है चुकि यह सुकृति अभी खाते और और आसधी प्रसासम के दौला दिया अभी अभी अमेरिका के जो रोग नियंत्रण और रोग थाम केंद्र है उनसे जो है इस मैक्सिन को मंजूरी मिलना अभी बाकी है पात करें आरसवी की दोस्तों ठीक है जानी की रेस्पिरेटरी सिकांटियल वायल जो है जो है बच्चों के बीच काफी जाद है यह प्रशलीत करता है इसके लच्छन को देखा जाए दोस्तों तो इसमें क्या होता है हलके ठंडे जैसे लच्छडों यह होता है ठीक है हलके ठंड जैसे होते हैं लेकिन कमजूर अगर आपके इम्यून सिस्टम अगर कमजोर होता है तो यह जो है बिमारी गंभीर हो सकती लोगों में इसमें देखा जाए जो सुश्यों बुजर्गों को गंभीर निमोनिया और यहां पर देखा जाए तो ब्रांट कोलाइटिस का कारण बन सकती है ठीक है तो यह चीज़ता द्याम रखे वाली दोस्तों मुंबई में खळने वाली है तो यह भी मंबई है नगर निगम है उसके दोड़ा मुंबई टटिये सड़क परियोजना चलाइच और इसी परियोजना पर दो वरसे अधिकार एक परस्याद भारत का पहला अंत्र समुंद्रिय जुडवा सुरंग जो है वो मुंबई में खुलने जा रही ठीक है मुंबई में खुलने जा रहा है जैसा कि आप इसके तजवीर देख सकते है इस सुरंग देखे है जैसा कि यह मैंने बताए कि यह सड़क परियोजना ठीक है तटी यह जो आप हमने बात तो ये कित्ती किलो मीटर है तो 2.07 किलो मीटर यह लम्बी सुरंग है और ये समुन्दर तल से देखा processes 17-20 मीटर के नीचे हिस्थित है और ये लगभग 1 km हिस्सा जो है ये समुन्दर के नीचे भी है उद्देश्म किया था इस परियो ज्यशना का दोसतो ये उद्देश्म देखे पी कावर्स में जब बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होती है तो उस ट्रैफिक के दौरान यात्रा के समय को क्या करना 35 मिनट से घटा करके क्या करना 10 मिनट तक करना इस उद्देश से इसको बनाएगा है ठीक है तो ध्यान रखेगा भारत का पहला अंतर समंदरी जुरुवा सुरंग जो है वो मुंबई में खुलने वाली है आएए बात कर लेते हैं कुछ और भी तत्यका जो हमाले एक्जाम के लिए जरूरी है जैसे कि भारत का पहला केवल आधारे रेलवे ब्रिज बनकर त्यार हुए दोस्तों कहां बनकर त्यार हुआ है जम्मू कश्मीर में आप याँ पर तस्वीर देख सकते हैं वहीं देखा जो दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म को उस घाटन किया गया दोस्तों कहां पर हुबली करनाटक में किया गया था मुंबाई का चर्च गेट स्टेशन ने रेकिए उसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया दोस्तों सीडी देख स्टेशन तो चर्च गेट स्टेशन का नाम बदल करके सीडी देख स्टेशन कर दिया गया है जो कि मुंबाई में स्थित है आई आज के लास्ट अंसी की तरब बढ़ते हैं UK में Green Organization ने किस Metro को Green World Award 2023 प्रदान किया है चिन्ने Metro Railway लिम्टेट को Green World Award 2023 प्रदान किया है ठीक है? चिन्ने मेंट्रो रेलवे लिंटिड को यहां पे देखा जाए मियामी में एक कारेक्रम आया जित हुआ था और उसी कारेक्रम के दौरान देखा जाए तो चिन्ने मेट्रो रेल लिंटिड ने Green World Award 2023 की Carbon Cut-O-Ties Ready में क्या जीता है दोस्तो रजत पदक जीता है ठीके Silver Medal जीता है इस Organization की दोस्तो बात किया जाए ग्रीन Organization की तो यह एक पर्यावरण गैर लाबकारी संगठन है और यह दुनिया भर में जितने भी पर्यावरण के लिए जो सर्वत्तम प्रथाय उनकी पहचान क करता है जो पर्यावरण के संगठन में जो लोग कारी करते उनको संभानित करता है और साथ ही साथ ऐसे कार्यों को ऐसे कार्यों को बढ़ावा देता है जो पर्यावरण के संगठन में अपनी महत्यपुड भूमी का निभात है तो Green Organization यह UK-based organization है तो दोस्तो यह था आज का हम अब बात करते हैं दोस्तों किसके बारे में Facts of the Day के बारे में दोस्तों सबसे पहला Facts है कि बिश्व स्नूकर Championship का किताब अपने नाम किया किसमे क्या है लुका ब्रिसल ने बेले जीम के है ठीक है दो बार Diamond League का किताब जीतने वाले पहले भारती खिलारी दोस्तों बन गें क अबिताफ काज्ञ है वहीं धगा यहाँ पे पूला वःपू प्रसाद का किया है तो यह था आज हमारा करेंट अफ़ेर उमीद करती हूं आपको अच्छा लगा होगा अच्छा ले में अच्छा लगा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है जाए डाउनलोड करें और लग जाए प्रिप्रिप्रिशन में दोस्तों फिर मिलेंगे अपने अंगले सेशन में तब तक के लिए है वाग गुद टे स्टी सेव और स्टे हैपी